Allahabad में bjp की कार्यकारिणी की बैठक कल संपन्न हुई। पीएम ने सात केंद्र बिंदु कार्यकारिणी में रखे। कार्यकारिणी में तीन प्रस्ताव भी पारित किए गए हैं। बैठक में अगले साल होने वाले पाँच राज्यों के विधानसभा चुनाव की रणनीति पर भी मंथन हुआ, जिसमें उत्तर प्रदेश चुनाव की रणनीति पर खास जोर रहा।
Allahabad में संगम तट पर देश की दशा दिशा के साथ ही पार्टी की रणनीति बनाने को लेकर दो दिन तक चली bjp की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक प्रधानमंत्री narendra modi के संबोधन के साथ ही खत्म हो गई। पार्टी के मुताबिक कार्य समिति का उद्देश्य वर्तमान राजनीतिक स्थिति का मूल्यांकन करके पार्टी को आगे बढ़ाने के तौर तरीके तय करने के साथ ही मौजूदा हालात में देश को तेजी से आगे ले जाने पर भी चर्चा करना था। बैठक के आखिरी सत्र में कार्यकारिणी को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने दो साल में सरकार की तमाम उपलब्धियों का जिक्र किया और बताया कि किन-किन योजनाओं के लिए सरकार गरीबों के लिए काम कर रही है।
देश का जनमानस अब केवल नारों से संतुष्ट नहीं है, वो देश कैसे मजबूत हो रहा है वो इसकी चिंता करता है।
जेटली के मुताबिक प्रधानमंत्री ने कहा कि देश को मजबूत बनाना आज की जरूरत है और सरकार इसके लिए काम कर रही है। प्रधानमंत्री ने कार्यकर्ताओं से कहा कि वो सत्ता को ताकत न समझे बल्कि लोगों की सेवा का माध्यम समझें।
हम लोग आज केंद्र में भी और राज्यों में भी सरकार में हैं, हमें इस सत्ता या ताकत का अनुभव नहीं करना चाहिए, लेकिन समाज के लिए उपयोगी किस दृष्टि से हैं ये स्थापित करना चाहिए।
प्रधानमंत्री ने पार्टी नेताओं के आचरण और नीतियों की दृष्टि से सात केंद्र बिंदु कार्यकारिणी में रखे। इन सात बिंदुओं में सेवा भाव, संतुलन, संयम, समन्वय, सकारात्मकता, सद्भावना और संवाद शामिल है। कार्यकारिणी में तीन प्रस्ताव भी पारित किए गए। इसमें आर्थिक और राजनीतिक प्रस्ताव के अलावा सरकार की उपलब्धियों तथा bjp की सफलता का प्रस्ताव शामिल है। आर्थिक प्रस्ताव में बताया गया कि कैसे दो साल के लगातार सूखे और दुनिया भर में छाई आर्थिक मंदी के बीच विरासत में बहुत खराब अर्थव्यवस्था प्राप्त करने के बावजूद प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में देश सबसे तेज विकास दर वाली अर्थव्यवस्था बन गया है। सरकार ग्रामीण क्षेत्र के विकास और उद्योगों के विकास पर ध्यान दे रही है और नौ लाख करोड़ रुपए के फसल ऋण प्रदान किए गए हैं।
जो प्रायोरिटी सेक्टर है जिसमें क्रॉप लोन दिए जाते हैं, उसके लिए पहली बार 9 लाख करोड़ रुपए का प्रावधान बजट में किया गया।
राजनीतिक प्रस्ताव में जहाँ पार्टी ने देश की मौजूदा स्थिति पर चर्चा की है, वहीं तीसरे प्रस्ताव में मोदी सरकार के दो साल के कामकाज का खाका रखा गया। तीसरे प्रस्ताव में बताया गया है कि कैसे bjp का विस्तार हो रहा है और पार्टी तमाम राज्यों में सफलता हासिल कर रही है। बैठक में अगले साल होने वाले पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव की रणनीति पर मंथन हुआ, जिसमें उत्तर प्रदेश चुनाव की रणनीति पर खास फोकस रहा। इस बड़े राज्य की सत्ता पर फिर से काबिज होने के लिए संगठन से लेकर सरकार तक हर स्तर पर कोशिश हो रही है। हालाँकि यूपी में सीएम पद के चेहरे पर फैसला संसदीय बोर्ड में होने की बात की जा रही है।
बैठक के पहले दिन यूपी के कैराना में हिंदुओं के पलायन का मुद्दा उठा। पार्टी अध्यक्ष अमित शाह ने मथुरा और कैराना के मसलों पर राज्य की कानून व्यवस्था पर भी सवाल उठाया। कुल मिलाकर पार्टी ने न केवल अब तक की उपलब्धियों का लेखा जोखा लिया, बल्कि साल 2017 के लिए रोड मैप भी तैयार किया।
bjp के राष्ट्रीय कार्य समिति की बैठक में मोदी सरकार के दो साल की उपलब्धियों की जमकर चर्चा हुई और हाल के विधानसभा चुनाव में मिली सफलता को आगे ले जाने का संकल्प दोहराया गया। देखना होगा संगम नगरी से मिली इस नई ऊर्जा का कितना फायदा bjp 2017 में यूपी सहित पाँच राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनाव में उठा पाती है।
पार्टी ने कार्यकारिणी के जरिए यह संदेश भी दिया कि मौजूदा समय में bjp की ताकत चरम पर है और इसका प्रयोग समाज के लिए करना है। Allahabad से शैलेंद्र मिश्र और आशुतोष शुक्ल, DD News.